Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, यदि आपके पास पैरामेडिकल डिप्लोमा सर्टिफिकेट या डिग्री हो तो आपके लिए यहाँ पे एक अच्छा अवसर है। यहाँ जो वैकेंसी पब्लिश हुई है स्टाफ नर्स की है, लैब टेक्नीशियन की है और फिजियोथेरेपिस्ट की है। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो स्टाफ नर्स की वैकेंसी है टोटल है फोर्टीन और इसमें लेवल सिक्स पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ का स्केल दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों जो लैब टेक की है ये टोटल वैकेंसी दोस्तों यहाँ पे हो रही हैं थर्टी एट और यहाँ पे लेवल फाइव दिया जाएगा उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ का। और है फिर फिजियोथेरेपिस्ट की यहाँ पे टोटल ये फोर्टी सेवन हो रही हैं, इसमें भी लेवल यही रहेगा। दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये आपके directorate general border security force BSF का है और इसमें जो ये वैकेंसी का डेजिग्नेशन होगा स्टाफ नर्स के लिए वो एसआई के इक्विवेलेंट होगी, लैब टेक और फिजियोथेरेपिस्ट की जो वैकेंसी है ये एएसआई के इक्विवेलेंट होगी। दोस्तों यहाँ पे जो इसकी साइट दी हुई है यहाँ जाके आप इसको चेक कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में मैं इसकी लिंक दे दूँगा, तो आप वहाँ से डायरेक्ट एक्सेस करके देख पाएंगे और साथ ही ये भी देख पाएंगे कि एप्लीकेशन लिंक कहाँ पे है और कैसे फॉर्म भरा जाएगा। यहाँ पे नेशनल सिटीजनशिप के लिए दिया हुआ है कि सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। डिस्क्वालिफिकेशन के लिए कुछ दिया है, आप देख लीजिए। यहाँ पे स्टाफ नर्स के लिए टेन प्लस टू होना चाहिए, diploma degree general nursing programme की, और या तो आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए सेंट्रल अथवा स्टेट नर्सिंग काउंसिल दो में से किसी में, जनरल नर्स एंड मिडवाइफ के लिए। लैब टेक का दोस्तों इसी तरह यदि आपके पास है टेन प्लस टू डिप्लोमा और डी एम एल टी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ए एस I जो फिजियोथेरेपिस्ट के लिए है तो टेन प्लस टू होना चाहिए साइंस स्ट्रीम के साथ, डिग्री डिप्लोमा इन फिजियोथेरेपी। तो दोस्तों ये यहाँ पे इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दिया हुआ है। एज आप देख लें, जो रिक्रूटमेंट के लिए यहाँ पे एज दी हुई है स्टाफ नर्स के लिए twenty one to thirty years, lab tech के लिए एटीन टू ट्वेंटी फाइव और फिजियोथेरेपिस्ट के लिए twenty to twenty seven years यहाँ पे दिया है। रिलैक्सेशन जो है वो गवर्नमेंट के रेगुलेशन के अनुसार या bsf का जो समय समय पर एज, एज रिलैक्सेशन से संबंधित जो जानकारी रहती है उसके आधार पर आपको यहाँ पे दिया जाएगा। फिजिकल स्टैंडर्ड्स भी दिया हुआ है, इसमें मेल के लिए height, chest weight, ideally 165 centimetre height, chest should be 76 centimeter and with expanded 81 centimeter, weight should be corresponding to height. इसी तरह फीमेल कैटेगरी के लिए डेढ़ सौ सेंटीमीटर होना चाहिए हाइट, चेस्ट नॉट एप्लीकेबल और जो वेट है वो हाइट ही करस्पॉन्डेंट होना चाहिए। मेडिकल स्टैंडर्ड आई साइट आप यहाँ पे देख लीजिए। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं।
Process of certification and format of certificates ये दिया हुआ है। सिलेबस आप देख लें, first phase examination written examination होना है सिलेक्शन प्रोसीजर में, जिसमें syllabus for the post of staff nurse, तो यहाँ इसका जो सिलेबस दिया हुआ है ये है general knowledge, numerical aptitude, human anatomy, physiology, professional medical and surgical nursing, nursing care persons, pregnancy and labour midwifery के लिए दिया है। और लैब टेक के लिए दोस्तों जनरल नॉलेज, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड जो होता है वो दिया है, human anatomy, physiology, biochemistry, microbiology, haematology, histopathology, laboratory management, serology, virology का ये ज्ञान होना चाहिए। इसी तरह फिजियोथेरेपिस्ट का ये जनरल नॉलेज और numerical aptitude, human anatomy, physiology, fundamental of biochemics and exercise therapy, physical and electrotherapy, physiotherapy, orthopaedics, sports, neurology, cardio respiratory and rehabilitation and geriatrics इसके लिए दिया हुआ है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं। फिर फिजिकल एफिकेसी टेस्ट भी होना है, पीटी होगा इसमें, रन, लॉन्ग जंप और हाई जंप के लिए, तो ये आप देख सकते हैं। फीस की बात करें दोस्तों तो candidate to pay rupees two hundred for the post of SI and hundred rupees for the group C post, जिसमें आपका फिजियोथेरेपिस्ट और लैब टेक का दिया हुआ है। ये सब ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा दोस्तों। एमपी की बात करें तो यहाँ पे जो सेंटर है तो इंदौर रहेगा, एग्ज़ाम सेंटर इंदौर और टेकनपुर ग्वालियर, ये दो जगह यहाँ पे रिक्रूटमेंट प्रोसेस का इसका रहेगा। दोस्तों मिलते हैं नए नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।